Hello everyone, welcome back. Previous class में हम लोगों ने डिस्कस किया है स्कोप या फिर आप कहें सब्जेक्ट मैटर ऑफ स्टैटिस्टिक्स, जिसमें हम लोगों ने ये डिस्कस किया कि स्टैटिस्टिक्स के स्कोप क्या-क्या हैं, क्या-क्या चीज़ें हम उसके अंदर पढ़ेंगे, कहाँ-कहाँ पे स्टैटिस्टिक्स अप्लाई होता है, यूज़ होता है और किस तरह से उसको हम अप्लाई करते हैं या उसको यूज़ करते हैं। हमने वो टॉपिक डिस्कस किया था जहाँ पे हमने देखा कि स्कोप ऑफ स्टैटिस्टिक्स को हम दो भागों में बांट सकते हैं। एक था हमारा स्टैटिस्टिकल मेथड्स और अगला था अप्लाइड स्टैटिस्टिक्स, जहाँ पे स्टैटिस्टिकल मेथड्स का मतलब था वो तमाम मेथड्स जो स्टैटिस्टिक्स में यूज़ किए जाते हैं, और अप्लाइड स्टैटिस्टिक्स में हमने उन्हीं मेथड्स को कैसे अप्लाई करना है इनकी बात करते हैं, जिसके अंदर एप्लीकेशन को भी दो भागों में बांट देते हैं, एक साइंटिफिक अप्लाइड स्टैटिस्टिक्स और अगला डिस्क्रिप्टिव अप्लाइड स्टैटिस्टिक्स। वो टॉपिक फिनिश करने के बाद आज हम नेक्स्ट टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे जो कि है फंक्शंस ऑफ स्टैटिस्टिक्स। चलें शुरू करें आज के टॉपिक को, जहाँ बात करेंगे फंक्शंस ऑफ स्टैटिस्टिक्स, क्या-क्या फंक्शंस हैं। और फंक्शंस का मतलब यहाँ पे आप समझें कार्य, स्टैटिस्टिक्स के क्या-क्या काम हैं। तो अब तक जितनी बातें हम लोगों ने डिस्कस करी हैं उसके अकॉर्डिंग अगर समझें तो उसके काफ़ी सारे फंक्शंस हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंस हैं, है ना। तो उन तमाम फंक्शंस को पॉइंट वाइज हम देखेंगे। स्टैटिस्टिक्स जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शंस अब परफॉर्म करता है। किसी भी तरह के स्टैटिस्टिकल इंक्वायरी को कंडक्ट करते हुए हम स्टैटिस्टिक्स के वेरियस फंक्शंस को डिस्कस करते हैं, यूज़ करते हैं और उन्हीं फंक्शंस को पॉइंट वाइज हम समझेंगे। सबसे पहला पॉइंट देखें तो है, सबसे फर्स्ट पॉइंट, वैसे तो बहुत सारे पॉइंट्स हैं बट फर्स्ट पॉइंट, स्टैटिस्टिक्स की मदद से आप किसी भी तरह के इकोनॉमिक प्रॉब्लम को समझ सकते हैं। ठीक है, statistics helps in understanding economic problems. किसी भी तरह के इकोनॉमिक प्रॉब्लम को अगर आपको समझना है, आर्थिक समस्या के बारे में आपको जानना है, उसका पता लगाना है, तो ये काम आप स्टैटिस्टिक्स की मदद से कर सकते हैं। देखिए, स्टैटिस्टिक्स जो है ना वो प्रेजेंट टाइम पर एक इनडिस्पेंसेबल टूल के तौर पर किसी भी अर्थशास्त्री के लिए वर्क करता है।
जो कि हेल्प करता है इकोनॉमिस्ट को इस बात को समझने में, इस बात का पता लगाने में कि देश में किस किस तरह की आर्थिक समस्याएँ हैं। आप स्टैटिस्टिक्स में वेरियस मेथड्स का इस्तेमाल करते हैं, बहुत तरह के एफर्ट्स जो हैं वो किए जाते हैं स्टैटिस्टिक्स में, और ये सारे एफर्ट्स या मेथड्स सिर्फ और सिर्फ इसलिए किए जाते हैं सो that कि आप वो इकोनॉमिक प्रॉब्लम को क्वांटिटेटिव मैनर में यानी न्यूमरिक फॉर्म में किसी भी तरह की आर्थिक समस्या के बारे में जान सकें, पता लगा सकें, और सिर्फ पता ही ना लगाएँ बल्कि समस्याओं को जानने और समझने के बाद उन, उनको दूर करने से संबंधित किस तरह के संभव उपाय किए जा सकते हैं, इन बातों को भी अच्छे से समझें। सो स्टैटिस्टिक्स का फर्स्ट फंक्शन अगर हम कहें तो वो हो जाएगा कि it helps in understanding economic problem. और बार बार मैं ये वर्ड कह रही हूँ इकोनॉमिक प्रॉब्लम, इसका मतलब हो गया किसी भी तरह की आर्थिक समस्या, किसी भी तरह की समस्या, चाहे वो गरीबी से संबंधित समस्या हो, बेरोजगारी की बात आप करें, अशिक्षा की बातें आप कर सकते हैं, स्वास्थ्य के सुविधाओं में कमी की बात हो सकती है, किसी भी तरह की जानकारी जिसको आप पहले न्यूमेरिकली समझते हैं और न्यूमेरिकली उनके इंफॉर्मेशन को हम काउंट करते हैं और ये काउंटिंग हम स्टैटिस्टिक्स की मदद से करते हैं। तो एक इंपॉर्टेंट फंक्शन है स्टैटिस्टिक्स का, it helps in understanding economic problem. ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट, अगला फीचर है स्टैटिस्टिक्स, अगला फंक्शन है statistics helps in presentation of facts in definite form. देखिए डेफिनीट फॉर्म का मतलब हो गया एक निश्चित रूप में, एक निश्चित तरीके से। तो किसी भी तरह की जानकारी हो, कोई भी तरह का इकोनॉमिक फैक्ट हो, अगर उस फैक्ट को आपको एक डेफिनीट फॉर्म में, एक निश्चित रूप में दिखाना है, प्रेजेंट करना है, तो ये काम करने में स्टैटिस्टिक्स हेल्प करता है। जितने भी साइंटिस्ट हैं, जितने भी इकोनॉमिस्ट हैं, जो स्टडी करते रहते हैं आए दिन, स्टडी करने पर उनको अलग-अलग तरह के रिजल्ट्स मिलते हैं, उन रिजल्ट्स का जो वो प्रेजेंटेशन करते हैं, देश में गरीबी है, गरीबी की मात्रा साठ प्रतिशत है मान के चलिए, तो ये साठ प्रतिशत 60% this definite form जो एक डेटा को, एक फैक्ट को दिया जाता है, वो स्टैटिस्टिक्स की मदद से ही दिया जाता है। स्टैटिस्टिकल मेथड्स के कैलकुलेशन को कर कर ही ये काम किया जाता है। स्टैटिस्टिक्स किसी भी तरह के इकोनॉमिक फैक्ट को प्रिसाइज और डेफिनेट फॉर्म में प्रेजेंट करने में किसी भी इकोनॉमिस्ट को, किसी भी तरह के रिसर्चर को इनेबल बनाता है, उनको हेल्प करता है। और डेफिनेट फॉर्म में जब हम किसी भी तरह के फैक्ट को दिखाते हैं तो इससे फ़ायदा ये होता है कि उसको हम ईज़िली कॉम्प्रीहेंड कर सकते हैं, बहुत आसानी से बातों को समझ सकते हैं, पता लगा सकते हैं, समझा भी सकते हैं। किसी भी तरह की इकोनॉमिक फैक्ट को जब आप स्टैटिस्टिकल टर्म में एक्सप्रेस करते हैं तो वो एग्जैक्ट बन जाता है, ठीक है। और जैसे हमने कहा देश में गरीबी है, ये एक इकोनॉमिक फैक्ट है, लेकिन स्टैटिस्टिक्स की मदद से हमने ये फैक्ट एग्जैक्ट फॉर्म में लिखा, एक प्रिसाइज फॉर्म में लिखा कि देश में 60% पॉवर्टी है। That proves and that makes the economic fact in more precise form. बहुत ज़्यादा uh, तरीके से एग्जैक्ट फॉर्म में ये डेटा को बतला रहा है। तो एग्जैक्ट फैक्ट्स जो होता है वो ज़्यादा कन्वीनियंस हो जाता है, ज़्यादा कन्वीनियंट होता है किसी भी तरह के स्टेटमेंट को समझने में, रादर देन वेग स्टेटमेंट जहाँ पे आपको पता ही नहीं चल रहा है कि क्या बात है। जैसे अगर एग्जाम्पल की बात करें तो कहेंगे कि 310 पीपल, मान लीजिए कि कश्मीर में अर्थक्वेक के आने से 310 लोगों की मौत हो गई। ये ज़्यादा फैक्चुअल लगेगा सुनने में एज़ कंपेयर टू अगर हम यहाँ पे बात करें कि लोगों की मौत हो गई, हंड्रेड्स ऑफ लोग पीपल की डेथ हो गई है। यहाँ पे हमने एक डेटा के तौर पर कहा, एक इकोनॉमिक फैक्ट के तौर पे कहा कि कश्मीर में अर्थक्वेक आया और हंड्रेड्स ऑफ पीपल की डेथ हो गई, एक फैक्ट है। दूसरे तरीके से आप जब कहते हो कि कश्मीर में अर्थक्वेक आया और 310 पीपल की डेथ हो गई, so this is more factual, this is more exact, sound भी सही कर रहा है, समझने में भी ज़्यादा आसान है और ये काम आप कर रहे हो with the help of statistics. So इसका second function, it will helps the economist और the scientist और the researchers to present of to presentation of facts in definite form, आप दूसरे शब्दों में कहें एग्जैक्ट फॉर्म। नेक्स्ट पॉइंट, अगला फंक्शन है statistics helps in condensing mass of data into a few numerical measures. क्या बोल रहा है ये पॉइंट? तो मिलता जुलता पॉइंट है सेकंड पॉइंट से। कहते हैं कि स्टैटिस्टिक्स का एक और मेजर फंक्शन है कि ये मदद करता है कंडेंस करने में, मतलब संक्षेप में, ठीक है। कंडेंस का मतलब हो गया संक्षेप में, शॉर्ट फॉर्म में, संक्षेप में बताने में। मास का मतलब हो गया जो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में है, तो मास ऑफ डेटा, इंफॉर्मेशन तो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में होते हैं, तो मास ऑफ डेटा को अगर हम कुछ फ्यू न्यूमेरिकल मेजर्स के तौर पर या उनकी मदद से कंडेंस्ड फॉर्म में अगर लिखना चाहते हैं, दिखाना चाहते हैं, तो ये काम भी हम स्टैटिस्टिक्स की मदद से कर सकते हैं। न्यूमेरिकल मेजर्स जो है, होते हैं वो हेल्प करते हैं किसी भी तरह के मास ऑफ डेटा को समराइज़ करने में, यानी उनको शॉर्ट फॉर्म में लिखने में, बताने में। एग्जाम्पल के तौर पर अगर बात करें तो जैसे, अ, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉसिबल है कि हम, अ, देश में जितने भी लोग हैं उन सब के इनकम को याद रखें, है ना। लेकिन डेटा के फॉर्म में अगर हम नंबर ऑफ़ पीपल जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं, तो अगर आप सोचें कि सबके लोग, सारे लोगों के इनकम को हम याद रखें वन बाय वन करके, तो ये बहुत मुश्किल है। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, आसान बनाने के लिए काम, पर कैपिटा इनकम या देश के एवरेज इनकम, ठीक है, उसका पता लगा सकते हैं। देश में कितने लोग हैं, उनका क्या इनकम है, सबको जोड़ करके उनका एवरेज निकाल लेंगे। तो एवरेज एक शॉर्ट सा न्यूमेरिकल मेजर हो गया, शॉर्ट फॉर्म हो गया, और वो याद रख पाना आसान है। तो ये जो हमने मास ऑफ डेटा को, बहुत सारे लोग थे, उन सबके इनकम को शॉर्ट फॉर्म में प्रेजेंट करने की कोशिश करी और प्रेजेंट कर भी दी, ये काम हम कैसे कर पा रहे हैं? With the help of statistics. Average का फॉर्मूला अप्लाई करते हो, जहाँ पे हमने सारे लोगों के इनकम को जोड़ा, सबको डिवाइड कर दिया टोटल नंबर ऑफ पीपल से, और हम लोगों को एक फिगर मिल गया, एक कंडेंस्ड फॉर्म में फैक्ट मिल गया। इसको आसानी से याद रखा जा सकता है। सो यही तीसरा फंक्शन है स्टैटिस्टिक्स का कि इसकी मदद से आप मास ऑफ डेटा को कुछ ही न्यूमेरिकल मेजर्स के तौर पर लिखकर दिखा सकते हैं। नेक्स्ट फंक्शन है establish relation.
between factors. Statistics और भी चीज़ों में हेल्प करता है, जैसे बहुत सारे इकोनॉमिक फैक्टर्स होते हैं, उनके बीच में क्या रिलेशनशिप्स हैं, किस तरह से वो एक दूसरे के साथ संबंधित हैं। अगर कोई इकोनॉमिस्ट इस तरह की चीज़ों को समझना चाहता है, इस तरह के रिलेशनशिप को फाइंड आउट करना चाहते हैं, तो वो ये काम कर सकते हैं with the help of statistics. Being the student of economics, अगर हम जानना चाहें कि मान लीजिए कि प्राइस बढ़ा तो डिमांड पर क्या असर पड़ेगा, एज अ कंज्यूमर चीज़ें मार्केट में महंगी हो गई तो क्या हम उन चीज़ों की डिमांड को बढ़ाएंगे या घटाएंगे या कुछ भी नहीं करेंगे, या एज अ प्रोड्यूसर अगर हम सेलर हैं, अगर हम प्रोड्यूसर हैं, चीज़ों को बनाने वाले हैं, तो क्या प्राइसेस के बढ़ जाने पर हम सप्लाई को बढ़ाना चाहेंगे या सप्लाई को घटाना चाहेंगे, या फिर, अ, प्राइस जो होता है वो अगर हमारा इनकम बढ़ गया तो क्या हम मार्केट में महंगी चीज़ों को ज़्यादा परचेज़ करेंगे कि सस्ती चीज़ों को परचेज़ करेंगे। So there are so many economic factors are available, they are working together in the economy. अर्थव्यवस्था में वो काम कर रहे हैं, अपने अपने नेचर के हिसाब से वो वर्क कर रहे हैं। और अगर हमें बीइंग स्टूडेंट ऑफ Economics ये बात जाननी हो, समझनी हो कि how they are related to each other, वो एक दूसरे के साथ कैसे संबंधित हैं, उनमें किस तरह का रिलेशन है, तो ये बात हम आसानी से जान सकते हैं, समझ सकते हैं। स्टैटिस्टिक्स हमें वो रिलेशनशिप समझने में हेल्प करेगा। स्टैटिस्टिकल मेथड्स को हम इन्हीं सारे रिलेशंस के बारे में, फैक्टर्स के संबंधों को समझने के लिए यूज़ करते हैं। काफ़ी हद तक इन्हीं की मदद से, यानी कि स्टैटिस्टिक्स की ही मदद से हम वो रिलेशनशिप समझ पाते हैं और कैसे एक फैक्टर अगले फैक्टर को प्रभावित करता है, इन बातों को जानते हैं। जैसा कि हम सबको पता है कि प्राइस के बढ़ जाने पर कंज्यूमर डिमांड घटाता है, ये बात सिर्फ वर्बली हमें नहीं मालूम है, ये बात बाकायदा प्रूफ करी गई है with the help of statistics, और तब जा कर के ये एक इकोनॉमिक फैक्ट बनता है कि चीज़ें महंगी होने पर कंज्यूमर डिमांड घटाता है और चीज़ें सस्ती होने पर कंज्यूमर डिमांड बढ़ाता है। तो ये संबंध जो है प्राइस डिमांड के बीच में, इस रिलेशनशिप को भी अगर आप स्टैब्लिश करना चाहते हैं, उसकी स्टडी करना चाहते हैं, तो ये काम हम स्टैटिस्टिक्स की मदद से करते हैं। सो, एक और इम्पॉर्टेंट फंक्शन स्टैटिस्टिक्स का, it helps in establishes relation between different economic factors. Next point, Statistics helps in formulation of plans and policies. किसी भी तरह की प्लानिंग करनी है, पॉलिसी बनानी है देश में, चाहे तो गवर्नमेंटल सेक्टर की बात करें हम या नॉन गवर्नमेंट सेक्टर की बात करें, तो हर तरह के पॉलिसी एंड प्लानिंग के फॉर्मुलेशन के लिए ये रिक्वायर होता है कि हमें फ्यूचर ट्रेंड्स का नॉलेज हो, भविष्य में किस तरह की स्थिति हो सकती है, इन बातों को पहले समझना होगा, तब जा कर के आप किसी भी तरह की प्रॉपर प्लानिंग एंड पॉलिसीज़ को कर पाएंगे। और ये काम करने में काफ़ी ज़्यादा मददगार है स्टैटिस्टिक्स, जिसकी मदद से हम फ्यूचर ट्रेंड्स का पता लगा लेते हैं और उसके अकॉर्डिंग हम पॉलिसीज़ एंड प्लानिंग कर पाते हैं, सो that कि कंट्री को डेवलप कर सकें, लोगों को डेवलप कर सकें और ओवरऑल मैनर में, अ, जो है हर एक इकोनॉमी एक दूसरे के साथ कम्पीट कर सकें। एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो जैसे एक इकोनॉमिक प्लानर है, मान के चलिए, उसने डिसाइड किया कि 2005 में वो इकोनॉमी में कितना ज़्यादा, अ, कमोडिटी जो है वो प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। तो 2005 की तुलना में वो देखेगा कि इकोनॉमी में 2010, सॉरी, कोई मान लीजिए इकोनॉमिक प्लानर है, उसको पता लगाना हो कि 2010 में उसको कितनी प्लानिंग करनी है, कितना प्रोडक्ट प्रोड्यूस करना है, तो इस बात का पता वो ऐसे नहीं कर लेगा, वो 2005 के रिकॉर्ड को पहले देख, देख सकता है, कंपेयर कर सकता है और फिर वो जाकर के प्लानिंग करेगा। तो इस तरह से फ्यूचर ट्रेंड समझने के लिए आपको पास्ट के कुछ ईयर्स के डेटा को लेना होता है, उसके, अ, इंक्रीज़ और डिक्रीज़ होते हुए ट्रेंड की स्टडी करनी होती है और तब जाकर के आप फ्यूचर रिलेटेड पॉलिसीज़ को बनाते हो। सो बेसिकली अगर किसी भी इकोनॉमिक प्लानर को प्लानिंग करनी है, पॉलिसी का फॉर्मुलेशन करना है, बिना स्टैटिस्टिक्स के वो ये काम नहीं कर सकते। स्टैटिस्टिक्स की ही मदद से वो प्रॉपर प्लानिंग भी कर पाएंगे, पॉलिसी भी बना पाएंगे और उसका बेटर रिजल्ट भी निकाल पाएंगे। नेक्स्ट फंक्शन है statistics helps in evaluation of impact of policies. देखिए ऐसा है कि जितनी भी प्लानिंग एंड पॉलिसीज़ बनाई गई स्टैटिस्टिक्स की मदद से बनाई गई। अब उन पॉलिसीज़ या प्लानिंग के क्या इम्पैक्ट हैं, किस तरह से उसने किसी पर्टिकुलर प्रॉब्लम पे वर्क किया, प्रॉब्लम को उसने दूर किया या नहीं किया, इन तमाम बातों को अगर इस तरह की इवैल्यूएशन को अगर आप करना चाहते हैं तो ये भी हम स्टैटिस्टिक्स की मदद से करते हैं। जैसे देश में कई तरह की प्लानिंग करी जाती है, पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं और उन पॉलिसीज़ एंड प्लानिंग का क्या असर पड़ रहा है, वाकई में वो रिज़ल्ट प्राप्त हो रहा है या नहीं हो रहा है, जिस रिज़ल्ट को पाने के लिए वो पॉलिसी बनाई गई थी, वो प्लानिंग करी गई थी, ये भी तमाम बातें स्टैटिस्टिक्स की मदद से पता लगाई जा सकती है। जैसे गरीबी दूर करने के लिए देश में योजनाएँ बनाई जाती हैं, मैं एग्जाम्पल के तौर पे कह रही हूँ, देश में कई तरह की प्लानिंग होती है, पॉलिसीज़ होती हैं, तो गरीबी दूर करने के लिए बहुत सारी योजनाएँ बनाई गई। अब किस योजना से क्या लाभ पहुँचा, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के तहत देश में गरीबी के स्तर में क्या सुधार हुआ, कमी हुई या नहीं हुई, अगर इन तमाम बातों के इम्पैक्ट को समझना है, इवैल्यूएट करना है, का मतलब है उसका मूल्यांकन अगर करना है, तो ये मूल्यांकन कार्य भी हम कर सकते हैं with the help of statistics. एक और मेजर फंक्शन स्टैटिस्टिक्स का, it helps in formulation of policies and planning, also it helps to understand और evaluation of impact of such policies and planning as well. Next point में बात करें तो ये लास्ट पॉइंट में हम इसके फंक्शंस को डिस्कस करेंगे। And the last point is statistics helps in inter sectoral and inter temporal comparisons. देखिए, स्टैटिस्टिक्स की मदद से हम कई तरह के तुलनात्मक अध्ययन, कंपैरेटिव स्टडी कंप्लीट करते हैं और कंपैरेटिव स्टडी अलग-अलग तरह की हो सकती है, इंटरसेक्टरल हो सकती है, इंटरटेम्पोरल हो सकती है। अगर हम बात करें इंटरसेक्टरल की तो इसका मतलब हो गया कि जब आप डिफरेंट सेक्टर्स में कंपेयर करते हैं, कंपैरिजन करते हैं। इकोनॉमी में अगर हम बात करें तो तीन मेन सेक्टर हैं, प्राइमरी सेक्टर है जिसको एग्रीकल्चर सेक्टर कहते हैं आप, सेकेंडरी सेक्टर है जिसको आप इंडस्ट्रियल सेक्टर कहते हैं, टर्सरी सेक्टर है जिसको हम सर्विस सेक्टर कहते हैं। So there are different sectors of the economy, private sector भी है, पब्लिक सेक्टर भी है। तो जब आप अलग-अलग सेक्टर यानी अलग-अलग क्षेत्र के बीच में कंपैरिजन करना चाहते हैं तो ये भी हम कर पाते हैं, हम करते हैं इनफैक्ट कि किस सेक्टर में कितना प्रोडक्शन हो रहा है, किस सेक्टर में ज़्यादा हो रहा है, किस में कम हो रहा है। ये जो कंपैरेटिव स्टडी हम करते हैं ये भी हम स्टैटिस्टिक्स की मदद से करते हैं, उसके हेल्प से करते हैं। और तो और अगर आप इंटर टेम्पोरल कंपैरिजन करना चाहते हैं यानी आप अलग-अलग समय टेम्पोरल का मतलब हो गया टाइम पीरियड। तो डिफरेंट टाइम पीरियड वाइज अगर आप कंपैरिजन करना चाहते हैं तो ये काम भी आप कर सकते हैं with the help of statistics. Statistics हमें उसमें भी हेल्प करेगा कि किस समय में क्या स्थिति थी देश की, अगले समय में क्या स्थिति हो गई है। अगर आप कंपेयर करें कि आज़ादी के वक्त और अभी के वक्त में क्या अंतर है, उस समय लोगों के क्या आय का स्तर था, पर कैपिटा इनकम क्या था, अभी क्या है, तो ये काम आप आसानी से कर पा रहे हैं। ये काम आप कर रहे हैं on the basis of time period, आप कंपैरिजन कर रहे हैं and this comparison can be done with the help of statistics. आप न्यूमरिक फैक्ट्स में ही बात करोगे, न्यूमरिकल फैक्ट्स में ही आप, अ, डेटा पहले कलेक्ट करोगे और फिर उसको कंपेयर करोगे और फिर आप उसकी स्टडी करोगे। इस तरह से स्टैटिस्टिक्स हमें अलग-अलग समय, अलग-अलग क्षेत्र के बीच के कंपैरेटिव स्टडी को, तुलनात्मक अध्ययन को करने में हेल्प करता है। और ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि स्टैटिस्टिक्स के फंक्शंस को बतलाते हैं। इन पॉइंट्स के साथ हम फंक्शंस ऑफ स्टैटिस्टिक्स को यहाँ पे फिनिश करेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम अगले टॉपिक को कंटिन्यू करते हुए इस यूनिट को आगे बढ़ाएंगे। Thank you.